स्टूडेंट्स गुड मॉर्निंग आपकी क्लास प्लस वन है और आपका सब्जेक्ट है जो English literature का लेक्चर हम लगा रहे हैं। लास्ट वीडियो में मैंने आपको Sohrab एंड रुस्तम जो फर्स्ट है सिक्स चैप्टर उसकी समरी और लॉन्ग क्वेश्चंस करवाए थे। उम्मीद है आपको वो समझ में आ गए होंगे। बेटा अगर आपको समरी समरी समझ में आ गई तो और लॉन्ग क्वेश्चन समझ में आ गए तो शॉर्ट क्वेश्चन तो बहुत ही ईजी हो जाते हैं। तो हमने डिटेल में समरी पढ़ ली थी तो शॉर्ट क्वेश्चन है जो उसी चैप्टर में से आते हैं तो इसमें से इसलिए इस इनको करने में कोई परेशानी नहीं होती। तो मैं आज आपको शॉर्ट क्वेश्चन जो फिफ्टीन है हमारे वो करवाने जा रही हूँ। सबसे पहले फर्स्ट जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है what was Rustam called Rustam को क्या कहते थे? जब मैं आपको चैप्टर करवा रही थी टेक्स्ट में से, तभी मैंने आपको बोल दिया था कि रुस्तम को क्या कहते हैं, ये क्वेश्चन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस में 99.9 परसेंट पक्का आ सकता है आपको, ठीक है? तो उसको क्या कहते थे? The shield of Persia Persia को बचाने वाला शील्ड ऑफ पर्शिया कहते थे। Why was he called so क्यों कहते थे? Because he had often saved Persia from her enemies क्योंकि वो हमेशा पर्शिया के जो दुश्मन थे उनको, उनसे पर्शिया को बचाता था। Where did Rustam meet Tanima Tanima को कहाँ मिला था वो? तारतर में। तारतर जो है किंग के किंगडम था एक, वहाँ पे उसको मिला था। Why did Rustam leave Tanima after his marriage अपनी मैरिज के बाद तनिमा को वो अकेला क्यों छोड़ जाता है? The king of Persia sent for Rustam king of Persia जो होता है वो रुस्तम को बुला लेता है। So Rustam had to leave his wife and go to Persia तो वो अपनी वाइफ को छोड़ के पर्शिया चला जाता है। What did Rustam give his wife when he parted from her Rustam अपनी वाइफ को अलग होते हुए क्या देता होता है? जब वो पर्शिया जा रहा होता है तो क्या दे के जाता है उसको? प्रीशियस स्टोन। स्पेलिंग बेटा अच्छे से याद करने हैं, प्रीशियस, ठीक है, P R E C I O U S, precious. What did he want her to do with it? उस आ, वो क्या करना चाहता था उसके साथ जो उसने स्टोन दिया था? He wanted her to tie the stone to their child arm. वो चाहता था कि जो स्टोन उसने दिया है तनीमा को वो कहाँ पे बांधे? अपने बच्चे की बाजू पे। Why did Tanima send word to Rustam that her child was a girl? Tanima ने रुस्तम को ये खबर क्यों भेजी थी कि उनके घर में लड़की पैदा हुई है, जबकि उनके घर में तो लड़के और लड़का पैदा हुआ था ना। तो उसको डर था कि कहीं रुस्तम है जो अब उसके बेटे को उससे दूर ना ले जाए, इसलिए उसने ये कहा था कि उसके घर लड़की पैदा हुई है। Tanima fear that Rustam would take away her son. उसको डर था कि शायद उसके बेटे को वो उससे दूर ले जाएगा, इसलिए वो उसको बोलती है कि उनके घर लड़की पैदा हुई थी। Who challenge Rustam to the fight? Fight करने के लिए कौन चैलेंज करता है रुस्तम को? A young warrior challenge Rustam to fight. एक यंग वॉरियर है जो रुस्तम को फाइट करने के लिए चैलेंज करता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है what did he want to know about Sohrab before they fight लड़ने से पहले वो क्या जानना चाहता सौरभ सौरभ से क्या जानना चाहता था? उसके पेरेंट्स के बारे में, सौरभ's पेरेंटेज उसके पेरेंट्स के बारे में जानना चाहता था। What secret did Sohrab learn from his mother कौन सा सीक्रेट है जो सौरभ सौरभ अपनी मदर से जानना चाहता था? Sohrab learn from his mother that he was Rustam son उसको अपनी माँ से पता चला कि वो रुस्तम का लड़का है। Why did Sohrab's opponent withdraw his challenge so Saurabh के साथ जो लड़ने आया था योद्धा, उसने लड़ाई क्यों छोड़ दी थी? The opponent lost courage वो हिम्मत हार गया था when he learn that Sohrab was Rustam son जब उसको पता चला कि वो रुस्तम का सन है so he withdraw his challenge इसलिए उसने अपना चैलेंज है जो वो छोड़ दिया था। What did Sohrab want to do after he learn who his father was जब उसको पता चला कि उसके फादर रुस्तम है तो उसने क्या किया? He wanted to go in search of his father वो अपने फादर को ढूँढने जाना चाहता था। What did Tanima want Sohrab to do when he met his father Tanima क्या चाहती थी कि सौरभ जब उससे मिले तो उसके फादर को मिले तो वो क्या दिखाए? He wanted Sohrab to show the stone on his arm to his father वो चाहती थी कि सौरभ अपनी बाजू पे बंधा हुआ स्टोन अपने फादर को दिखाए। Thus Rustam would know who Sohrab was तब रुस्तम जान जाएगा कि सौरभ कौन है। What happened in the fight between Sohrab's army and the Persia army क्या हुआ था सौरभ आर्मी और पर्शिया की आर्मी के बीच लड़ते हुए? मैनी पर्शियन जनरल्स है जो वो मारे गए थे। Nothing could stop Sohrab's advance कोई भी सौरभ को रोक नहीं सकता था। What message did Sohrab send the king Sohrab ने किंग को कौन सा मैसेज भेजा था? He asked the king to send his champion to fight with him वो उसने कहा था कि अपने चैंपियन है जो उसको भेजो मेरे साथ लड़ने के लिए। What did the king do on hearing the message क्या किया था किंग ने ये मैसेज सुन के? The king sent for Rustam at once king ने उसी टाइम रुस्तम को बुलावा भेजा था कि रुस्तम को बुला के लाओ। तो बेटा ये क्वेश्चन आपके कंप्लीट हो गए, ये चैप्टर आपका कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट वीडियो में आपको मैं सेवन चैप्टर कराऊँगी सौरभ एंड रुस्तम सेकंड, जिसमें हम पढ़ेंगे कि सौरभ है रुस्तम के साथ जब इंटरेक्ट होता है, जब रुस्तम सौरभ के सामने आता है तो वो क्या रिएक्ट करेगा रुस्तम उसको देख के, वो उसको मानेगा या नहीं मानेगा कि ये मेरा ही बेटा है, चाहे वो स्टोन उसने बाँध रखा है, पर उसने उसकी वाइफ ने तो ये खबर भेजी थी ना कि उनके घर लड़की पैदा हुई है, तो रुस्तम उस पास से क्या रिएक्ट करेगा, ये हम अगले चैप्टर में पढ़ेंगे। तब तक आप इन क्वेश्चंस को अच्छे से पढ़ लो, समझ लो। अगर कुछ प्रॉब्लम लगती है बेटा तो आप कमेंट बॉक्स में कभी भी कमेंट करके मेरे को पूछ सकते हो। ओके बेटा, okay, have a nice day.